नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में आपको UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए eVIDYA का प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं और इसमें भाग थर्ड सामान्य जानकारी के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों इसमें सामान्य जानकारी के 50 क्वेश्चंस को इसमें देखने वाले हैं इस क्लास में। दोस्तों दोस्तों इसके पहले इस प्रैक्टिस सेट के हिंदी के 50 क्वेश्चंस की क्लास आपको प्रोवाइड कर दी गई है। यदि आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके देख सकते हैं। दोस्तों इसके साथ ही साथ यदि आप हमारे क्लास के सभी पीडीएफ निःशुल्क प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक जितनी भी क्लासें आपको प्रोवाइड की गई हैं उन सभी की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास के क्वेश्चन नंबर 101 से। क्वेश्चन नंबर 101 है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी का चेयरपर्सन 28 फरवरी 2022 को नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपको राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी हो जाएगा, Madhabi Puri Buch. Option B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है दोस्तों, भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वय फरवरी 2022 में किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जी अशोक कुमार को। ध्यान रखिएगा दोस्तों, करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं। फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर फरवरी 2022 में किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Germany. Next question, question number 104, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई का नया चेयरमैन फरवरी 2022 में कौन बना है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विनीत कुमार जोशी, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 है, प्रोफेसर शांतिश्री धूलिपुड़ी पंडित किस विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति फरवरी 2022 में बनी है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106, शियोमारा कास्त्रो जनवरी 2022 में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, होंडुरास। होंडुरास इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107, निम्नलिखित में से किस स्थान पर म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर नामक संग्रहालय खोला गया है दोस्तों? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, दुबई, संयुक्त अरब अमीरात, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है, युद्धग्रस्त यूक्रेन से भारतीय नागरिकों की स्वदेशी वापसी के लिए चलाए गए निकासी मिशन को क्या नाम दिया गया है?
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, operation Ganga. Next question, question number 109 है, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है पत्र लिखकर। किसको पत्र लिखकर? ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में उपबद्ध संविधान के अनुच्छेद 124 से 147 में दिए गए हैं। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधन द्वारा त्यागपत्र दे सकता है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक संस्था नहीं है? आपको बताना है दोस्तों इनमें से कौन सी संवैधानिक संस्था नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, योजना आयोग। योजना आयोग का गठन एक मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव द्वारा किया गया था। इसके विपरीत वित्त आयोग अनुच्छेद 280, चुनाव आयोग अनुच्छेद 324, लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 315 से 322 के अंतर्गत भारतीय संविधान में उल्लिखित है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111, दादा भाई नौरोजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? तो इनमें से आपको बताना है दिए गए विकल्प में से कौन सा कथन असत्य है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा। उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। ऑप्शन डी यहाँ पे असत्य हो जाएगा। दादा भाई नौरोजी से पहले गुजराती भारतीय थे जो एल्फिस्टन कॉलेज बम्बई, वर्तमान मुंबई में गणित और भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए थे। अठारह सौ बानवे में उदारवादी पार्टी की ओर से ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक सदस्य निर्वाचित किया गया था और इन्होंने एक गुजराती पत्रिका रस्ट गोस्तार का आरंभ किया था और इन्होंने चार बार नहीं बल्कि तीन बार अठारह सौ छियासी और अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छः भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे असत्य पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज्य शब्द व्यक्त किया गया था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बनारस अधिवेशन 1905। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आपको दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है आपको चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, Frank Morris, India from Curzon to Nehru and after. Option D जो है युग्म सुमेलित नहीं है और बाकी ऑप्शंस जो हैं सुमेलित दिए गए हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो इसमें भी आपको सुमेलित नहीं है ऑप्शन को ऑप्शन का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, Bhagat Singh the Indian sociologist. Option A यहाँ पे सुमेलित नहीं दिया गया है, तो भगत सिंह किससे सुमेलित हो जाएंगे? Why I am an atheist से संबंधित हैं दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से क्या राइट आंसर हो जाएगा। एक कृत्रिम उपग्रह से विद्युत ऊर्जा का स्रोत सौर सेल होता है और इसी से 24 घंटे बिजली की आपूर्ति होती है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सौर cell. Next question, question number 116, ध्वनि तरंगें नहीं चल, चल सकती। तो ध्वनि की जो तरंगें हैं किस में नहीं चल सकती हैं? ऑप्शन ए दिया गया ठोस में, ऑप्शन बी है द्रवों में, ऑप्शन सी है गैस में, ऑप्शन डी है निर्वात में। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और माध्यम में द्रव्यमान और घनत्व जितना अधिक होगा ध्वनि का वेग उतना ही अधिक होगा। तो हवा में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकेंड होती है, ध्यान रखिएगा, और यह तापमान बढ़ने के साथ बढ़ती जाती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि निर्वात में ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, दस्तार बंदाना, दस्तार बंदान कौन कहलाते थे? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उलेमा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118, ग्रामीण अवस्थापन विकास कोष का सृजन किसके अधीन किया गया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नाबार्ड के द्वारा किया गया है। और नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, आपको कमेंट्स करके बताना है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी। अगला क्वेश्चन, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर मैं पिछले प्रैक्टिस सेट में करा चुका हूं, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119 है। सूची फर्स्ट और सूची सेकेंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनें। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो एक तरफ दिया गया सूची फर्स्ट में जनजाति, दूसरी तरफ सूची सेकंड क्षेत्र दिया गया है। तो यहाँ पे आपको मिलान करना है। बीर होर झारखंड से संबंधित हो जाएगा दोस्तों, भूटिया सिक्किम से हो जाएगा थर्ड ऑप्शन से, और टोडा जो है आपका तमिलनाडु सेकंड ऑप्शन से मैच हो जाएगा। सेंटिनेलीज ऑप्शन ए अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से संबंधित हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का one. Next question, question number 120, निम्नलिखित में से कौन एक व्यस्ततम सामुद्रिक व्यापार मार्ग है? तो आपको दोस्तों बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
व्यस्ततम समुद्री मार्ग उत्तरी अटलांटिक महासागर है दोस्तों। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, निम्नलिखित में से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा steppes, option C right answer है। डाउन्स, डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया और प्रेरी जो है आपका उत्तरी अमेरिका और वेल्डस, वेल्डस दक्षिण अफ्रीका और पंपास इसमें दिया नहीं गया है, लेकिन पंपास आपका जो है दक्षिणी अमेरिका से संबंधित हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या फर्स्ट जोड़ता है, किसको जोड़ता है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक प्रयागराज से हल्दिया पश्चिम बंगाल को जोड़ता है। वर्तमान में देश में छह राष्ट्रीय जलमार्ग हैं। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है, आपको ध्यान रखना है कि देश में छह राष्ट्रीय जलमार्ग हैं, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है ये आपका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124, Narendra Modi the man the times पुस्तक लिखी गई है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो Narendra Modi the, the man the times पुस्तक नीलांजन मुखोपाध्याय द्वारा लिखी गई। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125 है, 2011 में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में उच्चतम लिंगानुपात है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो दिए गए विकल्पों में से तमिलनाडु का लिंगानुपात सर्वाधिक है दोस्तों, तमिलनाडु का लिंगानुपात सर्वाधिक है, जबकि इसके अतिरिक्त भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात की यदि हम बात करें तो केरल का है दोस्तों, केरल राज्य में है। केरल राज्य में जो है नौ सौ छियानवे लिंगानुपात है दोस्तों, और जबकि तमिलनाडु का, तमिलनाडु का नौ सौ छियानवे है, सॉरी यहाँ पे तमिलनाडु का जो है नौ सौ छियानवे है दोस्तों। विकल्प के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए तमिलनाडु आएगा, जबकि सर्वाधिक भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात जो है वो केरल राज्य का है, ऐसे ध्यान रखना है आपको। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इसका।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, ओजोन बायोस्फीयर बचाती है, किससे बचाती है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। तो ओजोन का सूत्र जो होता है ओ थ्री होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, संगम ग्रंथ तोलकाप्पियम किस विषय पर आधारित है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, व्याकरण से, व्याकरण पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 है, सुमेलित करें। तो सुमेलित करना है, सूची फर्स्ट में लेखक हैं, सूची सेकंड में ग्रंथ हैं। तो कौटिल्य, कौटिल्य का ग्रंथ कौन सा हो जाएगा? अर्थशास्त्र से संबंधित हो जाएंगे। भद्रबाहु का कल्पसूत्र हो जाएगा और कात्यायन का स्मृति हो जाएगा और पतंजलि का तो आप सभी को पता है महाभाष्य इन्होंने लिखा है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे, ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन, डी का टू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130 है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पूर्व बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नसीरुद्दीन महमूद का काल बलबन के उत्कर्ष का काल था। उसके शासन, उसके काल में संपूर्ण शक्ति बलबन के हाथों में केंद्रित थी। अगस्त बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नसीरुद्दीन से करा दिया। इस अवसर पर उसे उलुग खां की उपाधि और दरबार में उच्च पद दिया गया था दोस्तों। बारह सौ छाछठ में, बारह सौ छाछठ ईस्वी में नसरुद्दीन की मृत्यु के पश्चात बलबन गद्दी पर बैठा और अपने विरोधियों की समाप्ति के लिए उसने रक्त और लौह नीति अपनाई। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रक्त और लौह नीति किसने अपनाई? तो बलबन ने रक्त और लौह नीति। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, नसरुद्दीन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने की जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किसकी है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, संगीत नाटक अकादमी, इसका सही जवाब हो जाएगा। और इसकी स्थापना की यदि हम बात करें तो 31 मई उन्नीस सौ बावन की गई थी।
और किसके द्वारा? शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा की गई थी इकतीस मई उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों। और यह अकादमी कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, इजी प्रश्न है, सभी को इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा सभी पे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, शुक्र ग्रह सूर्य से निकटवर्ती दूसरा ग्रह है और शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की प्रचुरता होती है और इसके कारण यहाँ यह सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह होता है दोस्तों। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, शुक्र। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133, भारत में हरित क्रांति अब तक किसके मामले में सर्वाधिक सफल रही है? तो भारत में हरित क्रांति गेहूं के मामले में सर्वाधिक सफल रही है दोस्तों। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134 है, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, दस चैनल। दस चैनल द्वारा अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह एक दूसरे से अलग किए गए हैं दोस्तों, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135 है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। वह मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों और राज्य के राज्यपाल के परामर्श से करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136 है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ज़्यादातर परीक्षाओं में ये पूछा जाता है। तो श्वेत क्रांति का संबंध किससे हो जाएगा दोस्तों? तो श्वेत क्रांति का जो संबंध है दुग्ध उत्पादन में वृद्धि से होता है। और श्वेत क्रांति का जनक कौन है? वर्गीज कुरियन को माना जाता है, ध्यान रखिएगा, वर्गीज कुरियन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, दुग्ध उत्पादन। नेक्स्ट एक सौ क्वेश्चन नंबर 137 है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही चुनें। तो एक तरफ दिया गया सूची फर्स्ट में मात्रक दिया गया, सूची सेकंड में राशि दी गई है। तो आपको बताना है दोस्तों, तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर किसका मात्रक होता है, किस राशि का है? तो त्वरण का मात्रक होता है, त्वरण का मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड होता है स्क्वायर। ऑप्शन बी में दिया गया न्यूटन सेकंड, न्यूटन सेकंड किसका होता है? आवेग का होता है। तो न्यूटन सेकंड जो है आवेग का मात्रक न्यूटन सेकंड होता है। न्यूटन ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ये बल का मात्रक होता है, बल का मात्रक न्यूटन होता है। और कृत कार्य, कार्य का मात्रक जूल हो जाएगा।
तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे ए का फोर, बी का वन, सी का टू, डी का थ्री। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वाशिंगटन में स्थित है दोस्तों। और इसकी स्थापना की यदि हम बात करें तो उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्वप्रथम श्रीमती देविका रानी को वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था और वर्ष 2017 का पैंसठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार विनोद खन्ना को 13 अप्रैल 2018 को दिया गया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, श्रीमती देविका रानी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, भारत ने सर्वप्रथम किस ओलंपिक खेल में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, भारत ने सर्वप्रथम 1980 मास्को, 1980 मास्को ओलंपिक खेल में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, कार्तिक एक लोक नृत्य है किसका? तो कार्तिक एक लोक नृत्य है किसका है? तो कार्तिक बुंदेलखंड का एक लोक नृत्य है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित हैं, तो किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किराना घराने से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 143 है, निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? तो कथक कलाकार दिए गए ऑप्शंस में से कौन नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किशन महाराज कथक कलाकार नहीं थे, ये एक विख्यात तबला वादक थे, ध्यान रखिएगा, तबला वादक। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किशन महाराज। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, वर्ष 2011 के अनुसार कोड से सही उत्तर चुनें। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश देश का चौथा बड़ा राज्य है, इस बात को भी ध्यान रखना है आपको। दूसरा, देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का 16.5% का योगदान है, ये भी सही है। और उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन सही दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रामपुर। वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के रामपुर में सबसे कम महिला साक्षरता है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस, फोन लाइन और मॉडेम की सहायता से इंटरनेट से कनेक्ट करना क्या कहलाता है? तो फोन लाइन और मॉडेम की सहायता से इंटरनेट को कनेक्ट करना डायलअप कहलाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, डायलअप। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, साइबर सुरक्षा से संबंधित नहीं है। दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन साइबर सुरक्षा से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, मोबाइल फ़ोन और टैबलेट के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा ये सभी हो जाएगा, विंडोज़ ओएस, एंड्रॉयड ओएस और आईओएस, सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, कर्सर है, आपको बताना है कर्सर क्या है। तो कर्सर एक पतली ब्लिंकिंग लाइन होती है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150 है, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? तो कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण सिस्टम सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये रहे आपके पार्ट थर्ड सामान्य जानकारी के 50 क्वेश्चंस प्रैक्टिस सेट फर्स्ट के। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आती है तो चैनल को, क्लास को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक और शेयर करिए दोस्तों। दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।